अब तक हमने देखा कि देवीका की हालत बहुत नाजुक है, लेकिन घर के आदमी उसे डॉक्टर की पास नहीं जाने दे रहे हैं, और जोगिंदर ने घर के में गेट पर बहुत बड़ा ताला लगा दिया है। को डॉक्टर के पास जाने से कौन रोगता है। देखो सचिन के बापू, दर्वाजे की चाबी दे दो मुझे। देवी का मरती है तो मर जाए, लेकिन ये दर्वाजा नहीं खुलेगा। तुम सारी औरतों को इस देवी का नाम की भीमारी ने पागल कर दिया है। और इस भीमारी का अच्छी तरह से इलाज करना आता है मुझे। वीना बेटी, सुजाता बहू, जाओ, अंदर से देवी का खुले कर आओ। विमला ये बोलकर अपने पती के हाथ से चाबी चीन लेती है। तबी महंदर विमला का हाथ पकड़कर चाबी विमला से चीन लेता है। बाबी, घर के मर्दों से टकर लेकर आप अच्छा नहीं कर रही हो, ये इस घर के संसकार नहीं है। बाबी, ये लो, दर्वाजा खुलो। विमला ताला खोल देती है, तबी वीना और सुजाता देवी का को लेकर आ जाती है। घर की सारी औरते देवी का को लेकर घर से जा रही होती है, कि तबी सुजाता का पती मोहन उससे कहता है। सुजाता, तुम देवी का को लेकर इस घर से निकल तो रही हो, लेकिन याद रखना, अगर तुमने एक कदम भी बहान निकाला, तो वापस इस घर में मताना। में देवीका के साथ अस्पताल भी जाऊंगी और वापस इस घर में भी आऊंगी देखते हूं कौन रोगता है मुझे देखता हूं कैसे इस घर के अंदर कदम रखती हो और कौन तुमारी मदद करता है कानून मेरी मदद करेगा और कारट के दरवाजे है नागरे के लिए खुले है मोहन को अपनी पत्ती से इस तरह बात करता दे कल्यान मीना से कहता है वीना तुमने देविका का साथ दे कर अच्छा नहीं किया अगर तुम अभी भी इसके साथ गई तो अपना और मेरा रिष्टा खत्म समझना मुझे कोई फर्प नहीं पड़ता तुमने आज तक किया ही क्या है मेरे लिए तुम खुद घर जमाय बनकर मेरे घर में रह रहे हो कभी साव रुपी के साड़ी दिलाई है मुझे मेरे आने से पहले मेरा घर छोड़कर निकल जाना समझे ये बोलकर वीना और घर की सभी औरते देविका को अपने साथ अस्पताल ले जाती है महा जाने की बाद डॉक्टर जल्दी से देविका का चेक अप करता है चेक अप करने की बाद वो गुस्से से कहता है ये क्या किया है तुमने क्या हुआ डाक्टर साब आपकी बहु की इतनी ज्यादा हालत खराब है और उन्हें चोड़ भी लगी है फिर भी आपने उन्हें हॉस्पिटल लाने में इतना लेट कर दिया आपको तीन दिन पहले ही ने हॉस्पिटल में एड्मिट करवाना चाहिए था हमसे घल्दी हो गए डाक्टर साब लेकिन आप जल्दी कुछ करिए हमारी बहु और उसके बच्चे को बचा लीजे देखिये अभी कुछ भी कहपाना मुश्किल है हम मा और बच्चे में से किसी एक को ही बचा सकते हैं आप सोच लो किसे बचाना है डाक्टर साब आप देविका को बचाईए उससे कुछ नहीं होना चाहिए देखिये हमें देविका का ऑपरेशन करना पड़ेगा आप इनके पती को बलाएए हमें कुछ पेपर पर साइन करवाने है डाक्टर की बात सुनकर सभी औरते सोच में पढ़ जाती है तबी वीना कहती है डाक्टर साब इनकी पती नहीं आ सकते ये इनकी सास है विमला देवी आप इनसे साइन करवा लीजिए लेकिन पेशिंट की हालत इतनी नाजुक है इनके पती है कहाँ वो अपने आदमी होने का धर्मनी बाहरा है पती धर्मन के बारे मैं उसे कुछ नहीं पता डाक्टर साब वो नहीं आएगा क्या क्या करना है आप मुझे बताएए थोड़ी दिर बार डाक्टर देवीका का उपरेशन शुरू कर देते हैं जब वो उपरेशन थेटर से बाहर आते हैं तो कहते हैं आप लोगों की किसमत अच्छी है देवीका भी सुरक्षित है और उसका बच्चा भी डाक्टर बेटा हुआ है या बेटी? बेटा हुआ है सब लोग बहुत खुश होते हैं कुछ दिन तक देवीका उसी हॉस्पिटल में रहती है और उसके ससुराल की औरतों ने उसका बहुत ध्यान भी रखा अब देवीका कुछ हद तक ठीक हो गई डाक्टर ने देवीका को घर जाने की इजासत दे दी लेकिन सबी सोच में पड़ गये हम भाबी को घर ले तो जाए लेकिन मा आपको घर का माहुल पता है न देवीका भाबी अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई भाबी वहां आराम नहीं कर पाएंगी और पता नहीं घर की सारे आदमी हमारे साथ क्या करेंगे मा क्या हम डाक्टर से बात करके देवीका को थोड़ी दिन और यहां नहीं रख सकते जब वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी तो उसे यहां से ले जाएगे यह बात सुनकर विमला सूच में पढ़ जाती है तभी कमो कहती है तुम दोनों ठीक कह रही हो मैं अभी डाक्टर से बात कर लेती हूं कमो डाक्टर से बात कर लेती है और देवीका कुछ दिन में बिल्कुल ठीक हो जाती है देवी का अपने बच्चे को गोद में लिए बाकी आउर्तों के साथ अपनी ससुराल जाती है लेकिन घर के सभी आदमी उन्हें दर्वाजे पर ही रोक देते हैं खबरदार तुम मेंसे कोई भी आउरत अगर घर के भीतर खुसी अगर तुम घर में कदम रखोगी तो घर अपवित्र हो जाएगा घर हमारे कदम रखने से अपवित्र नहीं होगा बलकि आपकी गंदी सोच की वज़े से घर क्या और पूरा समाज अपवित्र हो रहा है सुजदा मैंने मना किया था ना घर से बाहर जाने के लिए अब एक काम कर जैसे ही यहां आई है वैसे ही यहां से सिदा अपने माई के लोट जा क्यों जी? क्यों चली जाओं मैं अपने माई के? मैं जब तक चाहूं यहां रह सकती हूँ अगर आपने मुझे इस घर में आने से रोका तो मैं आपकी पुलिस में शिकायत करतूँगी वीना, इन सब की तरद तुमारा भी दिमाग खराब हो गया है अब मैं तुम्हें बिल्कुल बरदाश्ट नहीं करूँगा तुम्हें ऐसी सजा दूँगा कि तुम याद रखोगी सजा बाद में देना, पहले मेरे घर से बाहर निकलो खुद पुरी जिंदगी में एक घर नहीं खरीद पाए और मुझे सिबक से खाने की बात बोल रहे हो देखो विना, तुम इस घर की बेटी जरूर हो लेकिन कल्याण इस घर में ही रहेगा उसने बहुत कुछ किया है इस घर के लिए लेकिन तुम अब यहाँ नहीं रह सकती क्यों नहीं रह सकती? इस घर पर मेरा उतना ही हक है जितना सचीन का देश की कानून ने मुझे यह हक दिया है अगर मैं चाहूं तो कोट का सहरा लेकर इस जायदात का आदा हिस्सा ले सकती हूँ और हाँ कल्याण तुमसे तलाग भी ले सकती हूँ वीना देवी का के साथ रह रहकर तुम्हारा दिमाग भी खराब हो गया है और कम्मो मैंने तुमसे कितना मना किया घर से बाहर मत जाओ, देवी का की मदद मत करो लेकिन तुमने मेरी एक नहीं सुनी अब तुम इस घर से और मेरी जिंदगी से चली जाओ ये कदम उठा कर तुमने बिलकुल अच्छा नहीं किया ये कदम तो मुझे उस समय उठाना चाहिए था सभी पती इस बात पर अड़े हुए थे कि वो अपनी अपनी पत्नियों को घर के अंदर नहीं आने देंगे देवी का बहुत देर तक सबकी बाते सुनती रही फिर उस दे अपने पती से कहा सचीन, तुमारे घर के आदमियों की बात तो मैंने सुन ली अब तुम बताओ, तुमारा क्या फैसला है देवी का मुझे माफ कर दो मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर सकता मैं मजबूर हूँ मुझे पताता सचीन, तुमारा यही जवाब होगा मुझे अपने आप पर हैरानी है कि मैंने बिना रेड की हड़ी वाले आदमे से प्यारी क्यों किया शादी क्यों की अब मैं आप सब से बस आखरी बार पोच रही हूँ तुम हमें अंदर आने दे रहे हो या नहीं या मैं पुलिस को फोन करूँ देविका, आज तक हमारे गाउं में पुलिस ने कभी कदम नहीं रखा और तु हमारे घर के दर्वाजे पर पुलिस को लेकर आएगी तेरे हम्मत कासे हुई ये बात करने की आज तक इन ओरतों ने घर से बाहर कदम नहीं निखाला था और दो चार दिन में तुने इन सब को इनके अधीका और भी याद करा दिये अब तो तुम बिल्कुल इस घर में नहीं आ सकते घर की ओरते घर के बाहर खड़ी थी और घर के आदमी घर के दर्वाजे पर उनकी लड़ाई देखकर पूरा गाउं एकटा हो गया देविका को अस्पताल पहुँचा कर घर की ओरतों ने काम तो अच्छा किया इस काम से देविका और उसके बच्चे की जान भी बच गई लेकिन इनकी जान बचाने की कीमत घर की ओरतों को कैसे चुकानी होगी इसके लिए आपको आने वाला एपिसोड देखना होगा और हमारे प्यारे दर्शकों हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि देविका के साथ बाकी ओरतों को क्या करना चाहिए क्या उन्हें घर के अंदर जाने के लिए संगर्श करना चाहिए या फिर वो घर छोड़कर चले जाना चाहिए